आज के इस सेग्मेंट में हम लोग एक बहुत ही इंपॉटेंट टॉपिक डिसकस करने वाले हैं और टॉपिक का नाम है पोटेंसियल या फिर वोल्टेज डिवाइडर बायस जिसे मिक्स टाइप बायसिंग भी बोलते हैं और चुकि इसमें इमिटर बायस भी जुड़ा होता है तो इसका नाम है वोल्टेज या पोटेंसियल डिवाइडर बायस विद इमिटर बायस तो यह बायसिंग के जो हम लोग यह सरकिट पढ़ रहे हैं आप लोगों को बताय गया था टोटल चार प्रकार से ट्रांजिस्टर की बायसिंग की जाती है तो इसमें सबसे लास्ट सरकिट का पूरा अच्छे से अनालिसिस करेंगे इसका इस्टेबिल्टी फैक्टर कैलकुलेट करेंगे और देखेंगे कि कैसे यह सरकिट जो है वो ट्रांजिस्टर एम्प्लिफिकेशन की प्रक्रिया में सबसे ज्यादा इस्टेबिलाइजेशन प्रवाइड करता है ठीक इसके बाद एक टॉपिक और है फिर यह यूनिट खतम हो जाएगा ठीक है याद रखिएगा यह सभी प्रकार के बाइसिंग में यही बाइसिंग सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है और इसी का आज के समय में यूज होता है तो देखिए यहां पर यह पहले सरकिट आप सम इसलिए बढ़ जाता है कि यह resistance नहीं लगाएंगे तो इमिटर सीधे ground हो जाएगा अब सीधे इमिटर ground हो जाएगा तो कही न कहीं operating point जो है consistent होने का खत्रा बढ़ जाता है यानि operating point saturation region या cut off region में जाने का खत्रा बढ़ जाता है जबकि operating point होना चाहिए active region उसके लिए जैसे यहां resistance लगाया जाता है तो यहां पर कुछ potential यहां पर मिल जाएगा और उस potential के करण यह emitter जो है active region में ही रहेगा इसका operating point active region में रहेगा ठीक है I hope आप connect कर पा रहे होंगे आप transistor basing वाला जो q point वाला operating point वाला वीडियो बताया हूँ एक बार उसको देख के आई यह electronics के सारे वीडियो बिल्कुल क्रम से देखिए वरना बीच में से बिल्कुल नहीं समझ में आएगा क्रम से देखेंगे मैं guarantee देता हूँ आपको सब चीज एक दम बिल्कुल अच्छे समझ में आ जागा circuit analysis अब देखिए यहाँ पे यह जो transistor है आप जानते हैं ट्रांजिस्टर को यह एक यह collector पर रिजिस्टेंस लगाया जाता है आर्सी यहीं से हम लोग लेते हैं आउटपूट तो आउटपूट लेने के लिए यहाँ पर यह capacitor एक लगा दिया जाता है क्यों लगा दिया जाता है यह हम लोग बाद में discuss करेंगे capacitor का actual में रोल होता है कि DC voltage को यहीं पर ब्लॉक कर दे और किवल और किवल AC signal ही output में जाए क्योंकि DC signal को ब्लॉक कर देता है अगर DC यह capacitor नहीं लगाएंगे तो DC signal भी output में चला जाएगा और इसकी बाइसिंग डिश्टर्ब हो जाएगी क्योंकि DC signal का काम होता है क्यों बाइसिंग करना इसी प्रकार यहां पर देखिए जो input signal में यह AC input signal दिया गया है तो यहां पर भी एक capacitor लगा दिया गया है कि जो DC component है इसका जो DC यह battery लगाया गया है जो इस transistor की बाइसिंग करता ह यानि emitter junction को forward बाइस रखता है और collector junction को reverse बाइस रखता है यह DC battery उसका जो voltage है यह इधर इसके साथ loading effect न करे या फिर इस source का DC component यहां base पर न जाए जिससे कि इसकी बाइसिंग डिश्टर्ब न हो किवल और किवल यहां से capacitor के माध्यम से AC जाए और AC यहां base से जाके इस transistor द्व और किवल transistor की बाइसिंग करता है बाइसिंग मतलब emitter और base के बीच में इतना voltage रखेगा कि emitter forward बाइस में हो जाए और collector reverse बाइस में हो जाए बस इतना काम होता है DC battery का फिर यह AC signal यहां capacitor से जाएगा DC यहीं पर इसके अंदर ही DC जो है वो इतने area में किवल रुका रहेगा ता तो यहां पर इसको potential divider इसलिए करते हैं कि माल लिए यह 12V का battery है तो यह जो 12V का voltage आप देखे यहां से देखे यहां से अगर आप प्लस VCC यह 12V यहां पर है तो यह वाला जो component है यह पूरा यहां से ground तक और यह transistor को लेते हुए यह वाला पूरा दो circuit यह कहीं कहीं कुछ इस इसरा parallel यह है तो आप जानते हैं जब resistance यह circuit parallel में होता है तो voltage सेम होता है तो यानि यहां से लेकर यहां तक का भी potential difference 12V का होगा और यहां से लेकर यहां तक का भी potential difference 12V होगा तो ऐसे में होता क्या है यह जो resistance है इस 12V को यह R1 R2 12V को दो भागों में तोड़ देंगे माल यह कुछ voltage जैसे 6V drop कर गया तो बचा हुआ जो 6V हो यहां पर पहुचा तो यह 6V क्या करेगा इस emitter और base वाले junction को forward बाइस में कर देगा और बाकि दूसरे branch से यह 12V आया है इस RC के through होके यहां इस collector को reverse बाइस में कर देगा यानि कहीं न कहीं यह जो R1 R2 दोनो resistance है इन्हों इस potential इस VCC के voltage को divide करके दो भागों में बाट के एक भाग इसका इस emitter junction को forward बाइस कर देता है और दूसरा भाग यहां इससे combined होके collector को reverse बाइस कर देता है इसलिए इसको potential divider बाइस करते हैं समझ में आया ना और यहां पर यह इमिटर वाला यह इसलिए काम है कि एगर emitter नही हो गया zero लेकिन जब यहां पर आप emitter लगा देंगे तो माल लीजिए यहां से यहां का potential difference कुछ न कुछ मिलेगा तो 2V यहां पर माल लीजिए emitter पर रुग गया और यहां पर zero तो यहां पर 2V का अगर यह drop करा दिया तो यह emitter के पास 2V का potential यहां पर ठैल गया जिसके कारण emitter 2V पे हो गया तो कहीं न कहीं emitter इस transistor के working में stability आ जाता है ठीक है operating point को cutoff या saturation region में जाने का खतरा टल जाता है तो यह पूरा यह circuit इस तरह से काम करता है या शौरी आगे बढ़ते हैं बाकी सब चीजे इसी के theory के साथ आपको समझाता रहूँगा ठीक है अब यहां पर in this method the forward bias of emitter based junction and reverse bias of the collector based junction are provided by the supply voltage VCC through the resistance R1, R2 and RE ठीक है इनी तीनों resistance का रोल होता है इस विधी में किवल एक ही battery VCC के सहायता से प्रतिरोध R1, R2 तथा R2 के माध्यम से emitter based junction forward bias यानी अगर अभिनत में और collector based junction reverse bias यानी post अभिनत में रखा जाता है आगे बढ़ते हैं resistance R1 and R2 acts as a potential divider अभी-भी मैंने बताया कैसे यह voltage को divide करके अपना काम करते हैं which provides biasing and emitter resistance RE provides stabilization यह मैंने अभी-भी आप लोगों को समझाया है कि यह क्या इनका रोल होता है माल लेते हैं let the current flowing through R1 is I1 and the current flowing through R2 is I2 चुकि base current बहुत ही small होगा इसलिए I1, I2 लगभग बराबर माना जा सकता है एक बार फिर से circuit पे आईए देखिए यहाँ पे माल लेते हैं कि इस वाले resistance में I1 current flow कर रहा है और इस वाले resistance में I2 चुकि यह base current यह micro ampere के range का होता है बहुत हम लोग अपना लगाएंगे किर्चाफ voltage law यहाँ पे देखिए यह वाला अभी अभी मैंने आपको circuit में बताया था देखिए यहाँ पे देखिए circuit में अभी अभी मैंने बताया था कि यह parallel में है इसके तो यहाँ से मान के चलिए यहाँ से यहाँ तक का circuit का potential difference मिलने वाला है Vcc तो Vcc बराबर I1 R1 इसके cross potential drop प्लस इसके cross potential drop मतलब जैसे देखिए 12V का battery है तो 12V के battery का मान लिजे 8V यह खा गया तो बच्चा हुआ 4V कौन खा जाएगा यह खा जाएगा अब बाकि यहाँ पे फिर potential difference 0 तो यहाँ पे potential drop 8V का हो गया यहाँ पे 4V का तो 8-4-12 ही होगा त तो यहीं इसके cross potential drop I1 into R1 और इसके cross potential drop I2 into R2 दोनों को जोड़ देंगे तो किसके बराबर हो जाएगा Vcc के बराबर हो जाएगा 12V जो अभी मैं लेके समझा रहा हूँ तो यहीं तो मैंने यहाँ पे किया है I1 R1 प्लस I2 R2 is equal to Vcc अब यहाँ से देखिए I1 और I2 लगभग बराबर है तो यहाँ से निकल के आया I1 equal to Vcc by R1 plus R2 तो कितना voltage developed होगा across R2 के cross तो यहाँ पे अब यह तो पता चल गया कि चलिए I1 का मान आ गया और I1 I2 दोनों बराबर है तो भाई इसमें भी I1 current flow कर रहा है इसमें भी I1 तो इसके cross कितना potential drop होगा तो इसके cross जो potential drop निकले होगा R2 के cross उसको हमने यहाँ पर नाम दे दिया है वी टू यहाँ पर देखिए तो वी टू तो यहाँ पर वी टू इसको कितना हो जाएगा Vcc by R1 plus R2 into R2 के cross लेना है तो यह तो बड़ा सिंपल सा mathematics है circuit analysis का आप समझ रहे हैं तो यहाँ पर हाँ यह voltage हो गया अब इसके आपको समझना चाहिए VBE plus IE into R2 अब देखिए यहाँ से यहाँ तक के बीच का जो voltage difference होगा वही यहाँ से यहाँ तक का भी होगा क्योंकि यह भी दोनों तो parallel हैं तो parallel हैं तो इस branch में जितना potential difference होगा इस branch में भी उतना होगा तो इस branch में potential difference या potential drop V2 है और इस branch में यहाँ से यहाँ तक कितना है देखिए यहाँ से यहाँ तक चलेंगे base से emitter तो माल लेते हैं potential drops VBE यानि voltage base to emitter है और यहाँ इस resistance में potential drop कितना हो जाएगा IE into RE क्योंकि V is equal to IR होता है यानि जैसे देखिए यहाँ से यहाँ तक का माल लीजिए potential drop है 4V तो हो सकता है base से emitter के बीच का potential drop ह तो एक वोल्ट तो बचा हुआ 3V कहाँ पर drop करेगा यहाँ IE into RE तो 3 प्लस एक 4 और यहाँ पर यहाँ पर यह बराबर होना चाहिए इसलिए V2 is equal to यह होगा VBE plus IE into RE यहाँ पर हम लोग लगाएंगे तो आप यहाँ पर देखिए यह हो जाएगा वही चीज मैंने यहाँ प अपियर के order का जबकि यह दोनों मिली अंपियर के order के होते हैं तो इमिटर करेंट और कलेक्टर करेंट लगभग बराबर ही होंगे अब हम फिर से equation 2 पे आते हैं वापस हम इस मान को ले जाकि equation 2 में adjust करेंगे तो देखिए हमें क्या मिलेगा IE RE is equal to V2 minus VBE और यहाँ से IE का म निकाल लीजिए वो हो जाएगा V2 minus VBE बटे RE अभी अभी मैंने बताया इमिटर करेंट और कलेक्टर करेंट बराबर होगा लगभग तो इमिटर करेंट को हम replace कर देंगे कलेक्टर करेंट से यानि यह हमारा कलेक्टर करेंट आ गया सवाल यह रहता है कि हम लोग इतना यह क क्यों रहे थे तो देखिए यह इसलिए हम लोग कर रहे थे कि इससे हमें समझ में आया कि जो output करेंट है यानि collector करेंट है वो तो alpha या beta जो है जो current gain है उस पे तो निर्भर ही नहीं कर रहा है क्योंकि हमारे बाइसिंग का यही condition था कि बाइसिंग में चाहे कुछ भी करिए output करेंट को जो ट्रांजिस्टर पैरामीटर alpha एंड बीटा होता है इससे independent बना दीजिए जब यह इस पे नहीं निर्भर करेंगा तो यह किसी चीज़ निर्भर नहीं करेंगा तो जादे output करें में alpha बीटा का factor ही नहीं है इसका मतलब यह एक अच्छा stabilization प्रोवाइट करेंगा अब हम लोग इसका stability factor calculate करते हैं तो यह i1 और v2 का मान मैंने सीधे उपर से लिख दिया है यह उपर हम लोग कर चुके है ठीक है यह मैं सीधे लिख दो अब मैं किर्चाव voltage law apply करता हूं collector circuit पे तो collector circuit पे आ जाईए collector मतलब यह जो दूसरा वाला ब्रांच था दूसरा वाला ब्रांच यहां पे आईए यहां से यहां यह वाला ब्रांच पे अब हम लोग किर्चाव voltage लोग यहां से यह transistor को लेते हुए इस ब्रांच में तो चलिए यह VCC बराबर इतना voltage बराबर देखे जैसे यह 12V है माल लिजे 12V का 3V यह खा गया और उसके बाद यहां collector से emitter माल लिजे 6V यह खा गया तो 639 हो गया 10 11 12 तो 3V कौन खा जाएगा यह resistance emitter वाला resistance खा जाएगा तो 12 यह 3, 639, 9, 3, 12 तो इसी को simple equation बना दीजिए VCC बराबर voltage drop across this यानि IC into RC plus VCE plus IE into RE simple equation बन के तयार हो गया यह equation यहां पर लिखा गया है ठीक है फिर से हम लोग वहां पर पहुचते हैं हाँ आप लोग देख लीजिएगा यह वही equation है बाकी कुछ भी नहीं है तो यहां से VCC का एक मान रुख गया अब हम लोग किर्चाब voltage law base वाले circuit में apply करते हैं तो base वाले circuit में apply करेंगे तो देखे क्या मिलेगा यहां पर आजे यह base वाले circuit में यह देखिए तो यहां पर V2 बराबर देखे इसके cross drop कितना था V2 था यहां उसको VT भी लिख सकते हैं तो V2 is equal to अब यहां पर V2 is equal to देखेगा यह VBE plus this factor यह पूरा जूड़ेगा plus this factor यहां पर यह base वाले circuit में जब किर्चाफ law लगाएंगे तो देखे यह यहां पर यह देखे वी टी यहां पर T कोई मतलब नहीं है यहां VT और V2 दोनों बराबर ही है तो V2 ही पढ़िए चलिए V2 बराबर IB into RT RT क्या है R1 और R2 का equivalent resistance है यह प्लस VBE plus IE into RE ठीक है simple सा बिलकुल theorem तो यहां से V2 यानि VT is equal to यहां IE emitter is equal to base current plus collector current रख देंगे into RE याद रखिएगा RT क्या है R1 और R2 का equivalent है और VT और V2 दोनों बराबर है resistance R2 के cross potential drop है V2 या VT अब हम लोग क्या करते हैं यह जो equation 1 है इसको differentiate करते हैं with respect to IC ध्यान रहे हम लोग stability factor calculate कर रहे हैं तो equation 1 को हम लोग differentiate करेंगे IC के सापेक्ष में यहां पर हाँ ठीक है ठीक है इस equation को हम लोग differentiate करेंगे तो क्या आएगा डेल यहां पर आएगा डेल VT यानि डेल V2 बाई डेल IC यह 0 आएगा क्यों क्योंकि अभी अभी तो बताये थे कि जो IC है वो in factor पर निरभर VT जो है वो IC के spec में constant है तो यह इधर इतना 0 आएगा इधर यह क्या आएगा यह आएगा डेल IB बाई डेल IC RT तो constant है प्लस VBE भी constant है क्योंकि VBE IC पर निरभर नहीं करता तो यह इसका डिफ्रेंसियेशन 0 होगा और यहां से यह डेल IB बाई डेल IC into RE होगा और यह IC है तो डेल IC बाई डेल IC 1 आ जाएगा into RE प्लस RE अभी यहां से हम लोग मान निकालेंगे डेल IB बाई डेल IC का यह simple rearrangement किया गया है अब यहां पर डेल IB बाई डेल IC का मान निकाल लीजिए माइनस RE भाई RE प्लस RT आएगा ठीक है simple सा mathematics है क्यों यह निकाल रहे है क्योंकि भाई जो stability factor का formula होता है S वहां पर यह डेल IB बाई डेल IC होता है तो यहां से stability factor S is equal to beta plus 1 बटे 1 minus beta डेल IB बाई डेल IC अब यहां पर रख दीजिए अब हम लोग थोड़ा सा एक rearrangement करेंगे सिंपल सा rearrangement कि यहां पर किया गया है उसके बाद यहां से देखिए यह rearrangement आप लोग अराम से इसको अच्छे से समझिएगा यहां पर ठीक है इसको जब आप solve करेंगे reverse में तो यह वापस से यही factor आएगा देखिए re into beta plus 1 यह beta plus 1 में से आरी common ले लेंगे तो उतने ही आजाएगा प्लस आर्टी होगा और यहां पर आरी plus आरी आरी वापस कट जाएगा तो यह वही चीज़ आएगा यही वला factor आएगा ठीक है अब ऐसा क्यों किया जा रहा है इसलिए किया जा रहा है कि better stability के लिए अगर आर्टी का मान हम कम रखें और आरी का मान अधिक रखें तो आर्टी बटे आरी लगभग 0 हो जाएगा ऐसा क्यों कर रहे हैं क्योंकि जब इस factor को हम 0 एकदम minimum कर देंगे तो यहां से यह तो गया अब यह beta plus 1 beta plus 1 कट जाएगा और stability factor वाले lecture में मैंने बताया था कि एक अच्छे circuit का यही खासियत होता है कि उसका stability factor minimum हो और minimum कितना हो सकता है stability factor 1, 1 से कम नहीं हो सकता, अगर stability factor 1 है तो वो सबसे best stabilizing circuit माना जाएगा, 1 से जितने ही stability factor जादे आएगा उस circuit की stability बिगड़ने लगती है, तो इसके लिए condition क्या है, इस circuit में हमें RT पटे RE का मान कम से कम रखना है 0 के आसपास, इसके लिए दो चीजे हैं, या तो RT का मान कम करिए या RE का मान बहुत जादे बढ़ा दीजी, इन दोनों condition से यह achieve हो जाएगा, तो यही circuit का baising condition होता है, baising करते समय इतना ध्यान रखा जाता है कि RT का मान कम से कम ह और RE का मान अधिक से अधिक हो, तब जाके stability factor इसका 1 आएगा और circuit अच्छा माना जाएगा, it is the smallest possible value of stability factor which leads to maximum possible thermal stability, अब stabilization इसमें हो कैसे रहा है, इसका मैंने एक flow chart बनाया है, आप लोग देख लीजे, इसको समझ में आ जाएगा, flow chart इसे आपको समझ में आएगा कि कैसे इस circuit क stabilization हो रहा है, stabilization देखे मान लीजे, circuit में किसी तरह temperature बढ़ गया, तो temperature बढ़ेगा, तो आप लोग जानते है, reverse saturation current ICO बढ़ जाता है, और जब जब ICO बढ़ेगा, तो collector current IC बढ़ जाएगा, collector current IC बढ़ेगा, तो emitter current IE बढ़ जाएगा, क्योंकि दोनों ये बराबर होते हैं, अ यानि emitter resistance के cross potential drop बढ़ जाएगा, emitter resistance याद है न, जो emitter के नीचे देखे, IE बढ़ने का मतलब हुआ, यहाँ पर आ जाई है, circuit में, IE बढ़ने का मतलब हुआ, इस वाले branch में current बढ़ गया, तो current बढ़ गया, तो इसके cross potential drop VE is equal to IE into RE है, वो भी बढ़ जाएगा, अब ये बढ़ जाएगा, IE into RE, तो अब यहाँ से देखे आगे क्या होता है, जैसे ही, IE into RE बढ़ेगा, यानि VE बढ़ेगा, तो VBE का मान कम हो जाएगा, क्यों, क्योंकि अभी अभी एक equation में हमने निकाला था, कि V2 is equal to क्या होता है, VBE plus VE, तो यहाँ से VBE निकालेंगे, तो अब यह VE का मान बढ़ रहा है यहाँ पे, तो आटोमेटिक VBE का मान क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, तो VBE का मतलब हुआ यहाँ पे देखिए, base 2 emitter के बीच का जो voltage है, वो कम हो जाएगा, potential drop यहाँ बढ़ जाएगा, तो आटोमेटिक VBE का मान कम हो जाएगा, क्यों, भ parallel में हैं, तो यहाँ से V2 बराबर VBE प्लस मिलेगा VE, VE मतलब यह, IE into RE, तो अगर यह मान बढ़ा, और इन दोनों को मिला के इसके बराबर होना है, तो इसको घटना ही पड़ेगा, तो VBE क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, और जैसे ही base से emitter के बीच का voltage कम होगा, बेस से emitter के बीच का voltage कम हुआ, तो तुरंत base current IB भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, अब base current IB कम हो गया, आपका input current ही कम हो गया, तो automatic output current जो IC है, वो भी तो कम हो जाएगा, तो यही तो इस circuit में बताया गया है, stabilization के flow chart में, यही बताया गया है, कि जैसे VBE कम होगा, base से emitter के voltage कम होगा, वैसे ही input current IB भी कम हो जाएगा, और IB कम होगा, तो automatic output current IC कम होगा, और IC कम होगा, तो automatic transistor का temperature down हो जाएगा, और transistor का temperature down हो गया, तो transistor में thermal runaway नहीं होगा, और thermal runaway नहीं होगा, तो transistor जलेगा नहीं, और हमारे transistor की stability बढ़ जाएगी, I hope आपको यह समझ में आया होगा, आ ही मैंने यहां पर language में लिख दिया है जो लोग flow chart prefer नहीं करते हैं वो language में लिखेंगे if the collector current IC increases due to rise in temperature then voltage drop VE also across the emitter resistance RE increases hence VBE decreases because this equation holds because V2 is independent of IC and V2 यह होता है so finally base current decreases and it tends to restore the collector current IC to its original value ठीक है जिससे transistor का temperature बहुत बढ़ नहीं पाता और circuit stabilize हो जाता है अब इसका advantage यह है कि this biasing method is almost universally used यानि यह विधी सभी जगा प्रयोग की जाती है several combination of R1 and R2 are possible ठीक है यानि R1 और R2 के आप कई combination लेके आप लोग RT निकाल सकते हैं और याद है na RT हमें कम से कम रखना है तीसरा only one common power supply VCC यह तो मैंने आपको बताया कि एक ही battery की ज़रुवत होती है एक ही battery से emitter junction forward भाइस हो जाता है collector junction reverse भाइस हो जाता है R1 और R2 की मजद से the gain of transistor is not affected by negative feedback इस विधी में negative feedback के बावजूट transistor का gain प्रभावित नहीं होता है the operating point is stable and it is almost independent of change in temperature यानि इस विधी में operating point is stable होता है जो Q point होता है QCN point वो stable रहता है और तापमान में परिवर्तन से प्रभावित नहीं होता ठीक है तो यह था हमारा potential divider biasing या voltage divider biasing ठीक है जिसको mixed type biasing भी बोला जाता है ठीक है काफी important circuit होता है I hope आपको यह circuit पूरा अच्छे समझ में आज़क आगया होगा काफी बड़ा lecture हो गया वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद